नई द्रश्टी ज्ञान विज्ञानी, नई द्रश्टी मुख्ष प्रदानी, नई राह अक्रम मार्गी, नई राह हो दादाई नई द्रश्टी नई रा पुग्राम में Religion का सबसे strong and popular pillar है भक्ती यानि की devotion लोग भक्ती क्यों करते हैं भगवान को पाने के लिए क्या सचे दिल से भक्ती करने से भगवान मिलते हैं भक्ती कैसी होनी चाहिए चलिए समझते हैं इसी भक्ती से जुड़े सवाल हमारे आगमगनानी से मगर वो एकादशी अलग है दादश भी ने अलग से प्रताई है अग्यारस यहने पांच कर्मेंद्रियों पांच ग्यानेंद्रियों और ग्यारावा मन सभी को उपवास रखो यहने पांच कर्मेंद्रियों ने दो हाथ दो पाउँ खाना मुह है ट्वालेट जाना बातरूम यह पांच करमेंद्रिया बोला जाता है. और पांच ग्नेंद्रिया आख, नाख, मूँच, सपर्ष और सुगन्द. पांच करमेंद्रिया, जिनानेंद्रिया. और इहाग ग्यारावा मन्न. सभी को उपषा आने उसके ज्याता दरष्टा रहा हो. तो देखने में जाएंगे तो नहीं, एक दिन समय लोग घर में कोई बारगाओं गए है तो खाली घर होगा, तो उस दिन आराम से बैठ जानेगा, स्टोपर मारकें फॉन डिस्ट कनेक करके किसी का कॉंटेक न कनार, सुबह साड़े, सुबह 6 बजे से लेके दूसरे दिन सुबह 6 बजे तक 24 गंटा एक ही जगा बैठना और दादा बगवान या से मंदर सामी का फोटो मूर्ती कुछ भी रखो और अजीत कुमार के वो ज्याता दरश्टा रहना है कि प्रकृति में क्या हो रहा है, खाने पीने का बन एकाद बार जाना पड़ेगा तो ट्वालेट बातरूं जाना पड़ेगा तो बले जा के आजा और सो जाने का थोड़ा लेटे रहेगा इसे नहीं, उप्योग पुरबले सपोर्ट देके बैठो, और प्रकृति को देखना है, फाइल बन को और शुद्ध उप्योग में रहना है मैं शुद्ध आत्मा हूँ, उप्योग में रो परविचार क्या आते हैं, चीत कहाँ बटकता है शरीर में क्या इफ्रेक्ट होती सबके याता दरश्टा रो तो ये ऐसे प्रयोग कर सकते है ये चाउथी आपताणी में आईगा विया है उप्योग पूर्वक उपवास आप सुन रहे हैं नई द्रिष्टी नई रा आज हम समझ रहे हैं भक्ति के ट्रू मीनिंग को यानि की डिवोशिन को दोस्तो तो ये भक्ति क्या है भगवान से नाता जोड़ना वननिस फील करना दोस्तो हम भक्ति क्यों करते हैं भगवान पाने के लिए या अपने सेल्फिश मोटिव के लिए सची भक्ति किसे कहते हैं क्या सिर्फ भक्ति करने पर हमारा अध्यात्मिक प्रोग्रेस होगा इन सब सवालों के जवाब चलिए हम सुनते हैं अपने आत्मगिनानी से onu देखें जिवढ़ें अध्यात्मिक उभ चलिए façon तेखएंखणयाइश खने अफ्याप तरफािश, खेसक वोग्रेट बात्मग्यात्मिक फक्रिण को मत्राटी बेख्या चीव अग्यान भी लिचांगंग इन भी खने खने ग्यान करण म सबस्घन का हा ऐसे पात्र हुए है और उन्होंने ऐसे किया भी है गणपती जी है यह भी पात्र था मगर थोड़ी थोड़ी बात में मिक्स्चर हो जाती है अभी है यह सब अभी सच मुझ नहीं है तो हम स्तूती करते हैं उसकी सब लोग करते हैं सब लोग करते मगर किसको पहुंचता है जो तो शीव स्वरुप उसको पहुंचता है, और शीव किसको बोला जाता है, पर उस वक्त हम एकदम आनन्द भी बोर जाते हैं, तो ही मैं बताता हूं, कि देखो एक बात, दो बात करेंगे, पहली बात यह है कि जो शीव स्वरुप यह आत्म ज्यानी वो सभी शीव स्वरुप यह आप अपने भीतर वाले आत्मा को नहीं पहिचानते हो, और शीव की मूर्ती है, चित्रपठ है, या कुछ भी फोटोग्राफी या आपकी कल्पना में है, धारण करके आप पुजा करते हो, भक्ती करते हो, स्त्रोत करते हो, पजन करते हो, तो आपकी स्रद्धा में जो आपके भीतर वाले भगवान को ही पहुचता है, पर वाया मीडियम भगवान को पहुचता है, अपने ही भगवान को, हैंने परोक्ष भक्ती आप करते हो, और आपकी ही स्रद्धा आपको फल देती है, और आपको आनन, सूख, अनुबहों में आता है, तो यह गलप नहीं है क्योंकि इस जिनकी मुर्ती रखी है वो बुद्काल में कोई भी स्वरुप से है वे थे तो ये उनके गुलगान गाते है एसे शिव स्वरुप है ऐसे गणपती है उसे अंबा मात्याजी है इसे बगवान है तो उस्तुति करने से परोक्ष भक्ति होने से आपको सुक आनंद मिलता है और ओ मिलने से आपको पुन्य का बीज भी गिरता है और आपका संसार में अभ्यूदे होता है मुर्ति की भक्ति करने से मुर्ति याने हिंदुसान का बहुत बड़ा विज्ञान है मुर्ति की भक्ति अवश्यक करनी ही चाहिए जो भी स्रद्धा है आपकी वो करने से संसार फर मिलता है संसार में अच्छे पती अच्छे पत्नी अच्छे माबाप अच्छे पुत्र और सारा धर्म अच्छा धर्म मिलेगा सारा अच्छा सरीव मिलेगा और समसार में पुन्य का बीच डालते उससे समसार से मोक्ष के प्रती डेवलप्मेंट बढ़ता है याने मुर्ती की भक्ती अवश्यक है और अभी जिनकी मुर्ती रखी है वो कोई न कोई स्वरुप में पहले था या तो ब्रह्मा विष्णु मह हिस्ठ रखते हैं ने तो कोई गौण के प्रतीनीधी स्वमान उसकी स्थापित किया गया है जो सत्व रज तब गुण है तो गुण के देवी देवता को स्थापन किया है अपने रुश्यमुनियों और उनकी भक्ती करने से आपको वो गुण प्रगट होते है प्रख्रती क गुन गणपती जी है तो भगवान मावील थे उनके पास गंदर गवतम स्वामी थे 11 गंदर थे उसमें गंदर में भी गंदर पती जो थे गवतम स्वामी तो वो गणपती बोला जाता है उनको गणपती बोले जाते हैं, तो ये गणपती का बाद में स्वरुप दिरे दिरे दिरे, सामुदरिक शास्त्रा में जो लंबयनाख है, बड़े कान है, छोटी आख है, तो ये बहुत बड़ी बुद्धी है, बहुत उची समझ है, बहुत बड़ा आंकार, ऐसा उनका स्व तो ये स्वरुप को बाद में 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 थोड़ थोड़ा रूपक हो जाता है, रूपक जाने जो मुल वस्तू थी उसके प्रतिकृती जेसे कुछ हो जाता है, रूप परिभरते हैं, और बाद में उसकी भक्ती करते रहते हैं, पहुचता है प्रतिकृती से मुल वस्तू को, और मुल वस्तू भी आत्म ज्यानी थे, तो खुद के ही आत्मा को पॉँचता है, यहने हिंदुस्तान में जितने भी धर्म में जो भी बताया गया है, करेक्ट है, करते जाने का है, मगर उस जगह पे हमेशा के लिए रूखना नहीं है, आत्मा को डुणना है, आत्म ज्ञान पाना है लाष्ट में, मौक्ष का ध्याई पकड़ना है, और वहाँ जाने तक यह सब स्टान्डर्स हेल्फुल है, समझ में आया आपको, यहने जितना भी स्तूती करो, और उससे आनंद रहेगा, वो भी हरकत नहीं होने दो, उससे पुन्य का भीश गिरता है, और आपकी समसार में प्रगति होते जाएगी, आप सुन रहे हैं नई द्रिष्टी नई रा, दोस्तों आज हम जान रहे हैं भक्ती के बारे में, भक्ती, नाम सुनते ही हमें, भजन, पूजापाठ, यही सब विचार मन में आती है, तो सवाल यह उड़ता है कि भक्ती से जिन्दगी में कुछ लाब होता है, भक्ती करने से भगवान मिलते हैं, क्या यही एक मोक्ष प्राप्ती का सादन है, अगर हैं तो किस की भक्ती करनी चाहिए, और कैसी करनी चाहिए, चलिए सुनते हैं The Real Definition of भक्ती हमारे अगले सेग्मेंट में, मंदीर का प्रसाद, गुरू का चरणों तक तीर्थ का काजल भस्म आदी के को प्राप्ती करके पाप कट जाते हैं, पविश्य सुदर जाता है, मनों कामना पुर्ण होती है, यदि प्रसाद आदी की उपेक्षा करे, तो दुर्भाग्या को नोता देता है, प्रसाद का क्या सच्मुच महत्वा है, या नहीं इक रुपया प्रकाश डाले, यह जितने भी हैं गुरू का चरणों का रज है, तिर्थों का काजल, भस्म, मंदीर का प्रसाद, वो कोई भी मंदीर में बगवान के मुर्ती रहती है, या देव देविया रहती है, कुछ खाना पिना रखते हैं, और वो देव देवियों को अरपन करते हैं, और जो मनुष्या खाना स्थूल खा सकता है, देव देवियां स्थूल खाना नहीं खाते हैं, तो वो सुक्ष्म प्रशाद आतो प्रोपकाथ सवरुप से हमकाते हैं तो जब ही आपफाने के बैठते हैं तो सच्मु देव देवीयों को अरपन करते हैं तो तो अव ईक वा Ст्रघय में तो घंगी निर अजय हैं, एक अश्वार स्नु पार्षाद आपके शरीवे सभी को दूख दो, खुद भी दुखी हो, दूसरे को भी दुख दो, और सम्यक बुद्धी इसको बोला जाता है, खुद भी सुखी होता है, दूसरे को भी सुखी करता है, तो ऐसी बुद्धी की शुरुवात, यह प्रसाद ऐसे सब भक्ती से होता है, यह यह अच्छी चीज जो पाप कटते हैं, वो व़यवार में ऐसे बोलते हैं, कि पाप कठेंगे, सच मुष तो पाप कटते नहीं है, हाँ, पुन्य जरूर होता, क्या स्रद्धा के वजए से आपको पुन्य का बीश गिरता है, बर पाप तो नहीं कटेगा, पाप की व्याक्या क्या है, दूसरे को कुछ भी दुख दिया तो पाप कर्मचार्ज होता है दूसरे को कुछ भी सूख दिया तो पुन्य कर्मचार्ज होता है तो पाप दूसरे को दुख देने से हुआ है तो वो दुख की माफी मांगने से ही पाप कटेगा और बार बार दुख नहीं देंगे आप दुख तो पाप अपका नहीं उतपन होगा. प्रसाद चड़ाने के हत्रीक, जब उसे विदरन किया जाता है, लोग मांगते हैं, उन्हें इस तरह का लोब भी दिया जाता है, भे भी दिया जाता है, कि इसे पाओगे, इसे प्राप्त करोगे, तो तुम्हारी मनों कामनाएं पूरी होंगी, तुम्हारा भाग्य सुधर ज जल्दी में उसका कैसे नाशुआ देखो एक बात समझ लो कि छोटे बच्चे रहते हैं उसको आर्थी में मज़ा नहीं आती है आर्थी के बात परसाद मिलने वाला उसके लिए मज़ा आती है आलू मैं नहीं तो यह दो प्रकार के बाल जीव रहते हैं और ज्ञान जीव रहत दुख आएगा तभी गवान को याद करता है तो दुनिया में चार प्रकार के बखत्त के लिए ऐसी बाते हैं तो जो भयाक्रावान के लिए जाता है नहीं तो गुना करते रहेंगे वो लोक मार पीटाई होती है कपड़े फट जाते हैं मार पीटाई के टाइम उसकी स्रद में प्रसाद से वो भगवान की बक्ति कर रहा है तो सब उचीत है उचीत है क्योंकि आरती के टाइम इतनी गर्वी हो जाती है धक्का मुक्य होती है वगवान की करने में नहीं किसी को दुख देने में और वो स्रद्धा उसको बहुत बड़ा पुन्य का वीज गिरता है हुने पुन्य का उपार्जन कर रहा है वो और जो बुद्धी शाली है वो वीवेक से सोचता है क्या इसमें फाइदा मगर बहुत बड़ा फाइदा है मैं भी ऐसे ही सोचता था एक बार एक बार मैं बना सांति सब लोग को बैठने दो और आरती काने दो निरुमा बताते है नहीं उसको आरती हात में दो मैं बला इसे है तुम भाव तो देखो उसकी रदी की भक्ति तो देखो अब बुद्धी से सोचते हो गिर जायेगा लग जायेगा क्या इसमें बैठके बोष्व करने में क्या हरकत है पर ओ भक्ति बाल जिवों के लिए बहुत उपकारी है हो ना ही चाहिए और आप जिगनासु भक्त है तो आप आगे बढ़ सकते हो आप बहुत ओभी आवश्यक है और दिया पांच लगाते है ने ओभी आवश्यक है कोई बोला मुझे दिवायत की जरूरत नहीं मैं ऐसे ही करूँगा और वो किस के लिए जो उपर की कक्षा में बढ़ गया उसके लिए याने दोनों सावसार में सच्छी है बाल जीवों के लिए अलग-अलग है और ज्यान जीवों के लिए भी अलग है रहने देने का वो आप सुन रहे हैं नई द्रिष्टी नई रा दोस्तो आज हमने सुना भक्ति का इंपोर्टेंस और जाना की मोक्ष के लिए गनान और भक्ति दोनों की जरूरत है अधिक जांकारी के लिए फोन नंबर है 1-877-505-DADA extension 23 हमारी वेबसाइट है hindi.dadabagwan.org या फिर एमेल करें dadahonradio at us.dadabagwan.org या फिर दादा बगवान फांडेशन यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें आज के लिए हमें दे इजासत कल फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए stay in the present प्रूप्यक्षी हे इनि प्यानी